गुद मॉर्निंग स्टुदेंस हमने अपने 9 चप्टर स्टार्ट कर रहा था इस फोर्स हमने क्या बढ़ा था? फ्रिक्शन फोर्स पड़ा तो फ्रिक्शन के एक तरह का फोर्स है जिसकी भज़े से जैसे हमारा कैरम गोर्ड का स्लिपरी हो जाएगा तो उसका मतलब क्या है कि महापर फ्रिक्शन फोर्स कम हो जाता है तो जो रफ सर्फेस होगा महापर फ्रिक्शन फोर्स जाता होगा और जहाँ पर स्लिपरी सर्फेस होगा महापर क्या होगा अपका फ्रिक्शन फोर्स कम होगा ठीक है, अब देखू, मशीन्स can last longer with less friction, friction can be reduced by using liberements like oil and grease in machinery parts, rollers and wheels also reduce friction between the floor and the surface of the object, this makes it easy to move heavy objects, तो मशीन्स जो है, वो हमाई लंबे ताइम तर काम करती है, खराब नहीं होती है जल्दे से, अगर उनमें friction force क्या होगा, कम होगा, ठीक है, अब friction काम reduce कैसे करते है, by using the lubricants, जैसे oil है, grease है, उसको मशीन्री के parts पर लगाती है, तो friction हमारा क्या हो जाता है, क्रम हो जाता है, अब यह देखिए, जो आपके road पे vehicles होते है, ठीक है, उनकी बीच, उन पर क्या लगे होते है, अब के wheels लगे होते हैं, उन wheels की बज़े से क्या होता है, जो road और जो vehicle होता है, उसके बीच में friction force क्या हो जाता है, कम हो जाता है, ठीक है, तो इससे क्या होता है, heavy objects जो होते हैं, वो easily move कर सकते हैं, अब advantages क्या हैं friction force के, friction जो है, उसकी बज़े से, जो sole है, शूसका और जो ground है, वो हमें prevent करता है, slip करने से, ठीक है, the grooves in the sole of the shoe, helps to increase the friction, तो नीचे जो छोटे जो, dots कभी circle में, rectangle में, शू के sole के नीचे, जो बने हुए होते हैं, उसकी बज़े से क्या होता, friction force बढ़ जाता है, जिसकी बज़े से, हम कभी भी floor पे slip नहीं होते हैं, क्योंकि हमापर friction force क्या हो जाता है, जादा हो जाता है, ठीक है, friction allows us to write on a chalk, using a piece of chalk, it is not easy to write on a smooth and slip the surface, friction की बज़े से, हम क्या है, board पे chalk से लिख सकते हैं, क्योंकि इससे क्या हो जाता है, surface, महाँ पर आप्रा surface क्या होता है, smooth होता है, board होता है, ठीक है, अगर महाँ रफ सर्फेस पे chalk से क्या write down, नहीं कर पाओगे, we can hold anything because of frictional force, the surfaces of our fingers are covered with fine ridge patterns, these patterns increase friction, so that we can grip things better, अब जो हमारे fingers होते हैं, हमारे hands होते हैं, जोटी-जोटी lines बनी होती है, जिसके वज़े से हम क्या कि भी object को hold करना easy होता है, तो इससे क्या होता है, friction force बढ़ जाता है, हमारे hand के और object के बीच में, next is friction between the tip of the match stick, and the surface of the match box, causes the match stick to light up, तो match stick के जो tip होती है, और जो match box होता है, उसके बीच में क्या होता है, आपका friction force होता है, जिसके बज़े से, आपकी जो match stick होती हो क्या करती है, जल जाती है, light up होता है, ठीक है, वो भी किस बज़े से होता है, friction force की बज़े से, next is disadvantage क्या है, friction force की, कोई भी object होता है, friction जादा होता है, तो उस object को move करना, हमारे लिए क्या होता है, बहुते जादा difficult होता है, दूसरा क्या है, friction की वज़े से, आपकी टायर क्या होती है, जैसे कहीं पर आपने रोड देखो, खराब होगा, तो आपे क्या होगा, आपकी टायर जल्दी खराब होता है, बार बारा बार दोती चीज़ पर, तो आपके रख होगा, एक रोड जो आपका स्मूथ होगा, तापके टायर क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या आपके टायर जैमेच हो जाते हैं, दू तो more friction, the souls of our shoes and makes these objects bear away with time, तो friction जादा होगा, तो आपके टायर क्या हो जाते हैं, खराब हो जाते हैं, जल्दी से, friction generates heat, heat produced due to friction, damages the part of heavy machines, friction के वज़े से क्या produce होती है, heat produce होती है, जिसकी वज़े से आपके parts क्या हो जाते हैं, damage हो जाते हैं, ठीक है, इप one of tire, देखो, आपके दो tires दिये हों है, एक new tire है, दुछरा क्या है, जो tire friction जादा friction के वेज़े से क्या हो गया है, यहाँ पे किस गया है, ठीक है, देखो, यह tire क्या क्या करेगा, these are the rules in new tires, that is, this is the friction between the tire and rule, अगर tire नए है, तो महाँ पे क्या होगा आपका friction जादा होगा, और आप अच्छे से road पे आपका vehicle चलेगा, लेकिन अगर अगर अपके tires के पे ग्रूव्स हैं, वो खतम हो जाएंगे, जादा friction की वज़े से खतम होते हैं, ठीक है, बार बर उस चीज़ पे रगड लगेगी, तो गाड़ी होते हैं, बाइक होते हैं, ताइम के साथ चेंज करते रहते हैं, ताकि वहाँ पर हमारा friction force जादा बनाते हैं, ठीक है, और हमारा vehicle जोग होगा अच्छे से road पे चल सकते हैं, नेक्स्ट इस बॉयन्ट फोर्स और बॉयन्सी, अब आपको देखो, दो ग्लास्स हैं, इसमें औरेंज को पील करके डाला गया, और इसमें औरेंज को बिना पील, तो जिसको पील नहीं किया गया, वो क्या फ्लॉट कर रहा है, और दूसरा क्या है, आपका सिंक कर गया, डूप गया, यहां पर इसमें, पील लॉट है, और अरेंज को पील हुग है, और इयर पॉट कर थे हैं, जिसकी वज़एसे यह आपको फ्लॉट करता है, जो आपका, अब किसी भी ऑपजेक्ट और पानी में डाले गया, तो फ्लॉट करेगा या इस तिंक करेगा, जो पानी होता है, वो भी क्या एक force लगाता है object के ओकर, वही force आपकर क्या होता है, buoyant force होता है, ठीक है, object का नहीं, जो force water ने लगाया, उस object पे this force is the buoyant force for the buoyancy, ठीक है, the object also applies a force on water surface due to its mass, अब जो object है, वो भी आपकर क्या करेगा, उस surface, उस water surface के force apply करेगा, ठीक है, next is, if the upward force applied by the water on the object is more than the force of the mass of the object on the water, जो water ने force apply किया, जो एक, दो force है, एक water apply करेगा, एक object, तो जो force water ने लगाया, अगर जादा है, तो आपका object क्या करेगा, फ्लॉट करेगा, लेकिन, यदि आपका object का force क्या है, जादा है, as compared to the force of water, तो आपका object क्या करेगा, शिंक करेगा, arguments ने concept दिया, flotation of object का, according to this concept, the buoyant force equal to the weight of the water displaced by the object, this statement is called the arguments principle, argument से क्या कहा है, जो buoyant force है, वो किसके equal होता है, weight of the water displaced by the object, जो object ने जो water को हटाया, फ्लॉट है, displaced किया, उस weight के बराबर क्या होता, आपका buoyant force होता है, तो students आज के लिए इतना ही बाकी कल continue करेगे,